Hello everyone, उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे। Myself Kritika Sharma and welcome to your channel. Students देखिए, हमारे चारों ओर बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है। जो भी हमारे चारों ओर चीजें हैं, ठीक है, उसको कैटेगराइज किया, जैसे कि मैटर बोल दिया है, जो भी स्पेस ऑक्यूपाई करता है वो होता है आपका मैटर, ठीक है। मैटर भी अलग अलग टाइप्स का होता है, ठीक है। तो वो कैसे वेरी करता है, मिलके कैसे बनता है। जो मैटर है आपका एलिमेंट्स, कंपाउंड्स, मिक्सचर से मिलके बना है। जैसे कि एलिमेंट्स हुआ, सेम टाइप्स के एटम्स प्रेजेंट होते हैं। कंपाउंड होते हैं, अलग अलग टाइप्स के एलिमेंट्स मिलके कंपाउंड बनाते हैं। मिक्सचर भी दो टाइप्स का होता है, एक होता है होमोजीनियस, एक होता है हेट्रोजीनियस। होमोजीनियस मतलब आप बाउंड्रीज का पता नहीं लगा सकते। अगर दो दो तीन तीन टाइप्स के सॉल्यूशन या एलिमेंट्स कुछ भी डाला हुआ है उसमें, तो आप उसको बाउंड्रीज का पता लगा सकते हैं कि उसमें क्या है, कहाँ जैसे एक प्रेजेंट है, कहाँ जैसे दूसरा प्रेजेंट है, ठीक है। हेट्रोजीनियस होता है जैसे कि आप उसकी बाउंड्रीज का पता लगा सकते हो कि आपको पता लग जाएगा एक सब्सटेंस यहाँ तक है, दूसरा सब्सटेंस यहाँ तक है, वो आता है आपका हेट्रोजीनियस, ठीक है। अभी हम स्टडी कर रहे हैं कि मैटर है, एलिमेंट्स आ गए, कंपाउंड्स आ गए, मिक्सचर आ गया, ठीक है। पर जो एलिमेंट्स है सेम टाइप्स के, जो स्मॉलेस्ट यूनिट है किसी भी कंपाउंड का, ठीक है, तो वो किससे मिलके बना है, वो कितने टाइप्स के होते हैं। जैसे कि अभी पढ़ा हमने एलिमेंट्स होते हैं, उसमें क्या होता है, सेम टाइप्स के एटम्स होते हैं, ठीक है। मतलब एक चीज है वो वैसी ही है, डिपेंड ऑन the, उसमें सेम टाइप्स के एटम्स प्रेजेंट होते हैं। अगर अलग अलग टाइप्स के एटम्स प्रेजेंट हुए तो वो कंपाउंड बन गया, ठीक है। तो एलिमेंट्स ही है बेसिक चीज जिससे मैटर बनता है। देखिए हमारे चारों ओर बहुत टाइप्स की चीजें हैं ना, तो वो सारी चीजें किससे बनती हैं, आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। तो जो एलिमेंट्स हैं इतने टाइप्स के होते हैं, ठीक है, तो उसको लर्न कैसे किया जाए, ठीक है। पहले क्या था, डिस्कवरी थी कि उस टाइम कुछ डिस्कवरी चली रहती है, जैसे कि पहले डिस्कवर हुए थे कुछ ही एलिमेंट थे, 20-30 एलिमेंट्स थे, तो उनको तो कुछ दो चार चीज़ें होंगी, कुछ चीज़ें होंगी, आप इजीली लर्न कर लोगे। बट अगर आपके पास ज़्यादा सामान आ गया वैसे तो काउंटिंग करना आपको टफ होगा, तो क्या करते हो आप, अरेंज करते हो उन चीज़ों को। तो वैसे ही एलिमेंट्स है ना, जैसे कि सेम टाइप्स के एटम्स प्रेजेंट होते हैं, उनको क्लासीफाई करना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। तो एक जो अलग अलग एलिमेंट्स हैं उनको क्या किया, एक जगह इकट्ठा कर दिया और उसको क्लासिफाई कर दिया। तो उसी से रिलेटेड हमारा आज का टॉपिक है, वो आता है आपका periodic classification of elements, ठीक है। periodic table में आपकी एलिमेंट्स की अरेंजमेंट होती है, उसकी क्लासिफिकेशन किस बेस पे हुई, किस चीज की कर रहे हैं periodic table में एलिमेंट्स की क्लासिफिकेशन। ये आता है आपका 10th class का 5th chapter. क्या आता है, periodic classification of elements, ठीक है। periodic table में आपके एलिमेंट्स अरेंज होते हैं। अब देखिए एलिमेंट्स अरेंज होते हैं, जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे कि आप कहीं अपना घर का सामान रख लो या आप शॉप पे गए सामान लेने, ठीक है, आपने बोला आपको सोप चाहिए, तो वो क्या करेगा, एक जगह उन्होंने सोप ही रखे होंगे, बट वो भी डिवाइड किए होंगे। एक में क्या होगा, बाथिंग सोप होंगे, एक जगह क्या होंगे, वॉशिंग सोप होंगे। अलग अलग टाइप्स के उसने सोप पे कैटेगरी रखी है। वहां पे भी अलग अलग टाइप्स के उसने सोप्स रखे होंगे। जैसे कि अब एक ही टाइप के सोप थोड़ा ना यूज करते सारे, कितनी वैरायटी है, तो वो वैरायटी उसने एक जगह रखी है, जिससे कि क्या हो गया, उसको वो सामान ढूंढने में इजी हो गया। अगर उसने बॉक्स में एक वॉशिंग बाथ और रखा होगा, सोप रखा होगा, एक बाथिंग रखा होगा, एक कुछ और खाने का नमकीन का पैकेट रख दिया या ब्रश टूथपेस्ट कुछ भी रख दिया, तो उसको कितना ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। देखो अपने अब घर में अरेंज करते हो चीजें, ठीक है, तो आप क्या करते हो, कलेक्शन आपको कपड़ों की, तो आप अलग अलग रख करके रखते हो, जैसे कि विंटर के अलग रख दिए, समर के अलग रख दिए, शूज को अलग जगह रखते हो, और चीजों को जैसे कि एक्सेसरीज हैं आपकी उनको अलग चीजें रखते हो। क्यों, कभी सोचा है क्यों रखते हो ऐसा? ताकि आपको जब आपको जरूरत पड़े तो आप इजीली उसको ढूंढ पाए, ठीक है। वैसे ही एलिमेंट्स हैं आपके, इनको भी क्या किया गया, क्लासिफाई किया गया, ताकि जब आपको उनकी जरूरत पड़े एलिमेंट्स को तो आप इजीली उनको ऑब्टेन कर सकें और आपको कोई ज्यादा प्रॉब्लम ना हो और अब पता लग जाए आपको इस कैटेगरी की चीज यहाँ पे रखी हुई है। इसलिए एलिमेंट्स को भी इसी तरीके से कैटेगराइज किया गया, ठीक है। तो इसके बारे में किसने पहले बात की थी? इसके बारे में वैसे तो बहुत ज़्यादा साइंटिस्ट हुए, क्योंकि जब पता लगा कि एलिमेंट्स होते हैं, नए नए एलिमेंट्स निकल रहे हैं, तो अरेंजमेंट भी ज़रूरी है, क्योंकि अरेंज नहीं करोगे तो पता कैसे लगेगा कि ये क्या चीज़ है, कहाँ पे है, क्या इसकी प्रॉपर्टी सिमिलर है, क्या नहीं है। तो उस चीज़ को ईजी बनाने के लिए इसकी क्लासिफिकेशन की बात की गई। तो अलग अलग साइंटिस्ट थे, तो कुछ साइंटिस्ट थे जिनका मेन जो माना गया थोड़ा बहुत, उनके बारे में ही हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि फर्स्ट आए थे आपके डॉबलर ट्रेड। डॉबलर एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ट्रेड्स की बात की थी। अब ये क्या चीज थी, इन्होंने पहले देखते हैं कब की थी। इन्होंने क्या था, 1817 में बात की थी, किसकी, ट्रेड की बात की, ठीक है। और ये क्या थे, जर्मन केमिस्ट थे। ट्रेड का मतलब क्या हुआ, इन्होंने क्या किया, एलिमेंट्स की अरेंजमेंट की, ठीक है। तीन एलिमेंट्स लिए, ठीक है, तो जो फर्स्ट की वैल्यू डिफरेंट है, सेकंड की वैल्यू डिफरेंट है, जो थर्ड होगा ना वो इसका मिडल होता है, ठीक है। जैसे कि मिडल में रख सकते हो, जैसे कि ना छोटा ना बड़ा। जैसे कि एग्जांपल ले लो, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ठीक है। इसमें क्या है, 6.9, 23.0 एंड 39.0, ठीक है। तो ये जो बीच वाला है ना सोडियम, इसका इस जो वैल्यू है, इसका ये वैल्यू इन दोनों का समअप है। मतलब ऑफ ट्रेड क्या बोलता है, थ्री एलिमेंट्स लिए, उनको कैटेगराइज कर दिया और जो बीच वाली वैल्यू थी वो सिमिलर होगी, ठीक है, मतलब एवरेज होगी किसकी, दो वैल्यूज को, ठीक है। अब पहले इस चार्ट को देखो, तो अलग अलग एलिमेंट्स दिए गए हैं, ग्रुप्स में कैटेगराइज किया है तीन तीन के। अब देखो इनमें से कौन सा लॉ ऑफ ट्रेड की बात की थी, जिसकी बात की थी आपकी डॉबलर ने, कौन से थे? देखिए जो ग्रुप बी है एंड सी है ना, वो किसको फॉलो करता है? लॉ ऑफ ट्रेड को। और जो तीसरा है ग्रुप ए है वो नहीं करता, क्योंकि उसमें क्या है, क्योंकि जो बीच वाली वैल्यू है एवरेज है। तो वही तो बात बोली गई थी कि ये कुछ टाइम कुछ एलिमेंट्स तक तो ये वैलिड हो गया, पर जब जैसे आगे आगे बढ़ते गए, ठीक है, और एलिमेंट्स की, तो क्या हुआ, ये लॉ फॉलो नहीं हुआ। तो फिर जब फॉलो नहीं हुआ, ये फुलफिल, देखो कोई चीज सक्सेसफुल कब होती है, जब हमें उससे बेनिफिट मिलता है, ठीक है, या लोगों को पसंद आती है वो चीज़। वैसे ही है कि लॉ ऑफ ये चीज़ है ना, ये तब वैलिड मानी गई तब तक ये था, जब इसकी होगी कुछ एलिमेंट्स तक तो वैलिड माना गया, उसके बाद ऐसे कुछ फॉलो नहीं हुआ तो क्या होता है, सीक्वेंस होना किसी चीज़ में तभी वो सक्सेसफुल होती है, सीक्वेंस ना हो तो वो क्या होती है, डाउन में चली जाती है। तो इसमें फॉलो नहीं कर पाया लॉन्ग टर्म तक सीक्वेंस, तो इसलिए लॉ ऑफ ऑक्टेव को, सॉरी लॉ ऑफ ट्रेड है जो डॉबलर ने दिया था, ये वैलिड नहीं माना गया, ठीक है, उस टाइम के मुताबिक। फिर देखो जब डॉबलर ने बात की थी तो उसके बाद और साइंटिस्ट की भी खुली आंखें, जैसे कि नई डिस्कवरी के लिए, तो फिर नए साइंटिस्ट आए, वो थे न्यूलैंड, ठीक है। इन्होंने दिया आपका लॉ ऑफ ऑक्टेव। अब ये क्या चीज है, ये इन्होंने 1866 में बात की थी लॉ ऑफ ऑक्टेव की। अब ये क्या चीज है, जैसे कि इन्होंने बोला, ठीक है, 1 2 3 7 7 तक एलिमेंट है, तो जो 8th element आता है उसकी प्रॉपर्टी फर्स्ट वन के साथ सिमिलर होगी और 7 की अलग होगी, फिर 8 तक आएंगे तो क्या होगी, उसकी प्रॉपर्टी सिमिलर होगी फर्स्ट वन की तरह। ये चीज बोली, इसको भी वैलिड माना गया। तो ये चीज कैसे, ये जो 8 वाला सीक्वेंस लिया इसने ना, जैसे कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है सारे गामा पा धा नि सा, देखिए आप ग्राफ में टेबल में देख सकते हैं क्या है इसमें, क्या है, रिदम बताया गया है, ठीक है। तो बट ये रिदम भी ना कैल्शियम तक ही फॉलो हुआ, उसके बाद ये भी फॉलो नहीं हुआ, तो भी इसको वैलिड नहीं माना गया था, क्योंकि ये कुछ एलिमेंट्स तक तो वैलिड माना गया, जब हायर वेट वाले एलिमेंट्स चले तो उनके केस में इसको वैलिड नहीं माना गया, क्योंकि ये उसकी फुलफिल ही नहीं कर पाया। इसमें एक और चीज़ इन्होंने बोली थी कि जैसे कि उस टाइम तक तो क्या थे 56 एलिमेंट ही डिस्कवर हुए थे, तो इसने बोला था कि इसके बाद भी क्या होगा, और एलिमेंट्स डिस्कवर नहीं होंगे। तो ऐसा तो हुआ नहीं, बाद में तो डिस्कवर हुए, पर पहले तो वैलिड उस टाइम के लिए उसको एक्सेप्ट कर लिया था, बट बाद में क्या हुआ, 56 एलिमेंट्स ज़्यादा हो गए तो ये चीज़ तो फॉलो ही नहीं की, क्योंकि कैल्शियम भी तक था, जैसे कोबाल्ट और निकल ले लो उसमें भी और ये फॉलो नहीं होता ट्रेंड, क्योंकि वो सिर्फ दो को क्या किया, एक में ही कैटेगराइज कर दिया, और क्या हो जो दो को एक में कैटेगराइज किया जिसकी प्रॉपर्टी क्या करती है, वेरी करती है दूसरे के साथ, ठीक है। और जैसे आयरन की है, आयरन की प्रॉपर्टी भी सिमिलर नहीं करती। तो ये तो आ गई इसकी लिमिटेशन। ऐसा ही क्वेश्चन आता है कि इसकी लिमिटेशन क्या होगी, लॉ ऑफ ऑक्टेव क्या है, तो आप बोल सकते हो every eighth atom is similar to one, but ये वैलिड नहीं माना गया क्योंकि उन्होंने बोला था कि सिर्फ 56 ही एलिमेंट थे होंगे, इसके बाद कोई भी एलिमेंट डिस्कवर नहीं होगा, बट ऐसा नहीं हुआ, बाद में डिस्कवर किया। दो एलिमेंट्स को इन्होंने एक में कैटेगराइज किया था, ये आ गई इसकी लिमिटेशन, ठीक है। ऑफ ऑक्टेव के बाद नए साइंटिस्ट आए जो थे मेंडलीव, जिनका जो periodic table का कंसेप्ट था ना बहुत वैलिड माना गया, क्योंकि इन्होंने क्या क्या ऐसी चीजें की थी कि जिसकी वजह से इसको माना गया वैलिड, ठीक है। जो मेंडलीव थे ना, रशियन केमिस्ट थे, ठीक है। याद रखना कि जब भी बात आएगी कि periodic table की डिस्कवरी किसने की थी तो मेंडलीव बोला जाएगा। और Mendeleev law, Mendeleev periodic table के बारे में एक्सप्लेन करने के लिए कई बार शॉर्ट क्वेश्चन भी आता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी आता है, तो अच्छे से समझिएगा इसको, ठीक है। Mendeleev periodic table Russian थे एक, ठीक है, उन्होंने दिया था, ठीक है, मेंडलीव था। उस टाइम तक क्या था, 63 एलिमेंट डिस्कवर हो गए थे। बट जब इस चीज को क्यों वैलिड माना गया, ठीक है, जब ये इन्होंने डिस्कवरी की थी ना, इन्होंने क्या किया था, फिजिकल प्रॉपर्टी को कंसीडर किया था। फिजिकल प्रॉपर्टीज आ गई किसी भी एलिमेंट्स की, उनको इन्होंने कंसीडर किया था, उसकी वजह से इनको वैलिड माना गया, क्योंकि इन्होंने बताया कि किस साइड को ट्रेंड चेंज हो रहा है, किस साइड को इंक्रीज कर रहा है, किस साइड को डिक्रीज करता है, वो सारी बातें ली इन्होंने। और किसकी बात की थी, इन्होंने बात की थी एटॉमिक मास के बारे में, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में कि जो आपका आता है periodic table वो किस साइड को एटॉमिक मास इंक्रीज हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्या होता है, वो सब कुछ इसने एक्सप्लेन किया, इसलिए इनको Mendeleev periodic table को वैलिड माना गया। इसी टाइम एक और साइंटिस्ट थे जिन्होंने इसके बारे में बात की थी, वो आते हैं आपके लॉदर, ठीक है, लॉदर मेयर। इन्होंने भी क्या किया था, सेम ही टाइम में इस चीज की बात की गई थी, बट अलग अलग अब कंट्रीज हैं, उस टाइम क्या होता था, सोशल नेटवर्क थोड़ा कम था, जैसे कि मान लेते हैं, तो क्या हुआ, मेंडलीव और जो लॉदर मेयर थे इन्होंने अलग अलग वर्क किया। तो जो मेंडलीव थे इन्होंने फिजिकल प्रॉपर्टी ज्यादा कंसीडर की थी कंपेयर टू लॉदर मेयर के। और क्या किया था, मेंडलीव ने अपना जो काम था वो पहले पब्लिश कर दिया था, और लॉदर मेयर ने क्या किया था, उस टाइम तक अपना काम पब्लिश नहीं किया था। और फिर जैसे पब्लिश हो गया था तो पहले तो पता नहीं था, पर जब मैं पता लग गया, रिसर्च होगी, तो क्या हो गया, जो मेंडलीव था उसको ही कंसीडर किया, लॉदर मेयर का जो वर्क था उसको कंसीडर नहीं किया गया, क्योंकि ये पहले पब्लिश था, पर इसको इन दोनों को पता नहीं था कि ये भी काम कर रहा है या ये भी काम कर रहा है, ठीक है। आजकल जैसे सोशल हो जाते हैं ना एकदम, वैसे नहीं था उस टाइम, तो सोशल नहीं थे, जिसकी वजह से क्या हुआ, इन दोनों ने अलग अलग काम किया। और पर लॉदर मेयर की थोड़ा सा कम डिस्कवरी हुई थी कंपेयर टू मेंडलीव के, और इनका क्या था, पहले पब्लिश हो गया था, इसलिए इनको वैलिड माना गया, ठीक है। अब जो मेंडलीव periodic table है ना, उसमें 56 एलिमेंट्स है। देखिए इसमें जो क्या है, हॉरिजेंटल आती है लाइंस, उनको नाम दिया गया पीरियड, ठीक है, और जो वर्टिकल लाइन उसको दे दिया नाम ग्रुप, ठीक है। क्या क्या नाम दे दिया, हॉरिजेंटल पीरियड और वर्टिकल आपका नाम दे दिया ग्रुप्स, ठीक है। इन्होंने ये बात की गई थी। फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी सब कंसीडर किया और बताया कि किस साइड को प्रॉपर्टीज इंक्रीज कर रही हैं और डिक्रीज कर रही हैं, ठीक है। ये सब कुछ जो मेंडलीव थे इन्होंने अच्छे से एक्सप्लेन किया। और किसकी बात की गई थी, एटॉमिक मास के बारे में, ठीक है। कितने आ गए, इस साइड को horizontal period and down the group, groups आ गए, ठीक है। क्लियर हो गया। periodic table देखो मेंडलीव का क्या है, हॉरिजेंटल एंड ग्रुप्स आ गए आपके वर्टिकल। क्लियर हो गया। अब इसकी अचीवमेंट क्या थी, देखिए अब ये तो पढ़ लिया, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी को उन्होंने कंसीडर किया, तो उनकी मेन अचीवमेंट क्या थी कि जिसकी वजह से इनकी सक्सेस हुई। वो ऐसा भी बोल सकते हैं कि सक्सेस क्या थी आपके mendeleev's periodic table की, ठीक है। क्या करते हैं अब, achievement. Achievement क्यों हुई, उस टाइम तक क्या था, 63 एलिमेंट ही कंसीडर थे। देखिए जो लॉ ऑफ थे, लॉ ऑफ octave था, उसमें बोला था 56 एलिमेंट है, इसके बाद कोई डिस्कवरी नहीं होगी। बट जो मेंडलीव थे उस टाइम तक 63 एलिमेंट थे, बट इन्होंने बात की थी कि जो नेक्स्ट आएंगे वो भी आएंगे, इसके लिए उन्होंने उसमें स्पेस छोड़ा था, जैसे कि एल्यूमिनियम, ठीक है, सिलिकॉन, इनको नाम दिया था नेक्स्ट। इनको पता था कि अगर नेक्स्ट आएगा तो इन्होंने ईका एल्यूमिनियम, जैसे कि नेक्स्ट है जो उसका ईका सिलिकॉन, ऐसे नाम दे दिया था। ईका का मतलब आता है आपका नेक्स्ट, मतलब एल्यूमिनियम से नेक्स्ट आएगा कोई। ये चीज की डिस्कवरी उन्होंने पहले ही कर दी थी। देखिए कितनी अच्छी, कितनी इमेजिनेशन होगी, कितना रिसर्च किया होगा कि जो चीज़ अभी डिस्कवर नहीं हुई उसके बारे में उन्होंने पता लगा लिया कि ये डिस्कवर होगा फ्यूचर में, ठीक है। तो मेंडलीव थे, इन्होंने नेक्स्ट का नाम दे दिया। उसके बाद फिर इसको सक्सेस और भी जैसे वैलिड माना गया, जैसे कि बाद में गैलियम, जर्मेनियम, ठीक है, ये आए तो इनकी प्रॉपर्टी एग्जैक्ट वैसे ही थी जैसे इन्होंने बोला था कि इका एल्यूमिनियम एलिका सिलिकॉन की होगी, ठीक है। जैसे नेक्स्ट मेंबर आएगा उसकी प्रॉपर्टी सेम होगी, वैसे ही इसकी प्रॉपर्टी होगी, इसलिए भी इनको सक्सेसफुल माना गया। और इन्होंने इंक्रीजिंग एटॉमिक मास, ठीक है, एटॉमिक मास, ठीक है, और डिक्रीजिंग एटॉमिक मास पूरा एक्सप्लेन किया था, ठीक है। जैसे कि अलोंग the group जाते हैं तो क्या होता है, आपके एटॉमिक मास इंक्रीज करता है। डाउन the group जाते हो तो एटॉमिक मास क्या होता है, इंक्रीज करेगा। अलोंग the period क्या होगा आपका, डिक्रीज करेगा। ये चीज भी एक्सप्लेन कर दी थी इन्होंने। नोबल गैसेस, ठीक है, periodic table में जो अभी का periodic table है, नोबल गैसेस हैं जो क्या होती हैं, इनर्ट होती हैं, ठीक है, इनर्ट होती है, जैसे कि इनका पता नहीं लगता है, ऐसे लेस अमाउंट में भी होती है, बहुत ही लेस अमाउंट होती है क्योंकि इनर्ट होती है, रिएक्टिव नहीं होती, रिएक्शन नहीं करती औरों के साथ, या अपने में ही स्टेबल रहती हैं। तो इनकी डिस्कवरी भी बाद में हुई थी, बट विदाउट periodic table को छेड़े इन्होंने वो जो आपकी नोबल गैसेस थी उनको अलग ही ग्रुप में कैटेगराइज कर दिया। तो देखो ये भी मेन रीजन था उनके सक्सेस का कि जो चीज़ डिस्कवर नहीं हुई थी और जो पहले स्टेबल बनाया था ना periodic table, ठीक है, तो ये था उनका मेन रीजन उनकी सक्सेस का। अब देखिए जैसे जैसे कोई चीज़ सक्सेसफुल होती है ना तो क्या होता है, अब देखो आज आप कोई काम कर रहे हो, कल तक आपको नया आइडिया आ जाएगा कि ऐसे कर सकते हैं। तो वैसे ही इन्होंने भी कुछ चीज़ें एक्सप्लेन नहीं की थी, ठीक है, जो बाद में हुआ कि ये तो कमी रह गई थी इसके टेबल में, तो क्या क्या कमी रह गई थी, जो चीज़ आपका कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, अचीवमेंट क्या थी mendeleev's periodic table की, और आपका क्या आता है कि लिमिटेशन क्या रही periodic table की, वो चीज़ें आपको कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आता है। तो इसकी लिमिटेशन क्या रही, लिमिटेशन किसकी कर रहे हैं, periodic mendeleev periodic table की, ठीक है। इन्होंने जो हाइड्रोजन होता है ना, ये क्या होता है, ग्रुप 1 में इसको पोजीशन दी फर्स्ट मेंबर की, बट ये रिजेंबल करता है ग्रुप 17 में भी। तो इसकी जो हाइड्रोजन की पोजीशन थी ना, ये क्या थी, एनोमलस थी, कोई प्रॉपर्टी पता नहीं लगा पाए। और ये क्या है, नॉन मेटल के साथ भी रिएक्ट करता है, मेटल के साथ भी रिएक्ट करता है। तो ये चीज प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाए मेंडलीव, तो ये थी इसकी लिमिटेशन। फिर एक और चीज आती है, इन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया आइसोटोप्स के बारे में। आइसोटोप्स क्या होते हैं, सेम एटॉमिक मास, ठीक है, बट डिफरेंट मास नंबर, ठीक है। सेम क्या होता है, इसका एटॉमिक मास होगा, ठीक है, बट मास नंबर क्या होगा, डिफरेंट होगा। पर ये चीज वो थे ना जो मेंडलीव थे, उन्होंने क्या किया, जैसे कि हाइड्रोजन है, इसके 3 आइसोटोप्स होते हैं, ठीक है, ठीक है। तो क्या है, प्रोटियम ड्यूटेरियम, जैसे ट्रिटियम है, तो इसको अलग अलग पोजीशन नहीं दी, एक ही पोजीशन दे दी, हाइड्रोजन दे दिया तो हाइड्रोजन एक ही पोजीशन है, वहीं पे उसके क्या करेंगे, आइसोटोप एग्जिस्ट करेंगे। ये चीज आपके काम थे, मेंडलीव एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। फिर नेक्स्ट आता है जैसे कि आयोडीन है, टेल्यूरियम है, देखो फिर उसमें क्या किया उन्होंने कि जो आयोडीन है उसका क्या होता है, एटॉमिक मास कम होता है कंपेयर टू किसके, एटॉमिक नंबर के, ठीक है। एटॉमिक जो आयोडीन है उसका क्या हो गया, एटॉमिक मास है वो क्या हो गया, कम है कंपेयर टू टेरेलियम। बट क्या होता है, टेरेलियम क्या होता है पीछे आता है और आयोडीन क्या आता है आपका नेक्स्ट मेंबर आता है। तो ये चीज भी आपका mendeleev's periodic table explain नहीं कर पाएगा। ये थी उसकी कुछ लिमिटेशन, ठीक है। सक्सेस के रीजन क्या थे, क्योंकि इन्होंने वो भी चीजें भी बता दी थी जो डिस्कवर नहीं हुई थी और उन्होंने एग्जैक्ट पोजीशन दे दी थी। नोबल गैसेस जो इनर्ट होती हैं वो विदाउट periodic table को खराब किए, विदाउट उसकी डिस्टर्बेंस को खराब किए, उन्होंने अलग पोजीशन दे दी। तो ये चीज़ तो मेन रीजन थे जो उनकी सक्सेस के थे, ठीक है। तो ये तो था आपका mendeleev's periodic table. उसके बाद रिसर्च हुई, एटॉमिक नंबर के बारे में बात की गई थी, फिर जो किसने दिया था, मॉस्ले ने दिया था, उसके बारे में हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ नेक्स्ट क्लास में। तब तक please like, share and subscribe my channel. Thank you everyone.